हेलो एवरीवन, कम तेल में बहुत ही टेस्टी नाश्ता खाने का मन कर रहा है तो चलिए किस बात की देरी, स्टार्ट कर लेते हैं। एक कटोरी लेंगे हम सूजी और सूजी को छान के लीजिएगा और फिर क्या करेंगे, डालेंगे इसमें पानी। तो पानी थोड़ा थोड़ा कर कर इसमें हम डालते जाएंगे और इतना पानी डालना है कि सूजी उसमें भीग जाए। फ्रेंड्स, अगर आप जल्दी नाश्ता चाहते हैं तो गर्म पानी में सूजी को भिगोइए, बहुत जल्दी हमारी सूजी फूल जाती है। तो हम इसे ज़्यादा समय के लिए रेस्ट के लिए नहीं छोड़ेंगे, मुश्किल से मुश्किल दो या तीन मिनट के लिए। देखिए हम थोड़ा पानी इसमें गिरेंगे, लेकिन इतना पानी गिरेंगे कि सूजी उसमें अच्छे से थोड़ी सी भीग जाए। ये देखिए इस तरह से पानी गिरना है और अच्छे से हमें मिला लेना है। बाकी सूजी आपकी मोटी हो या पतली हो, कोई भी सूजी हो, दोनों सूजी चलेगी। तो देखिए मैंने यहाँ इसे ना भिगो लिया है और थोड़ा सा पानी और गिरेंगे और अब इसे अच्छे से रख देंगे दो या तीन मिनट के लिए। वो भी इसलिए क्योंकि हम दो तीन मिनट में जो चीज़ बनाने वाले हैं वो दो या तीन मिनट में रेडी हो जाएगी। यहाँ एक आलू लेना है हमें उबला हुआ और मीडियम साइज़ का मैंने आलू लिया है। ठंडा होने के बाद इसे हम हाथों से मैश कर लेंगे, आप कद्दूकस भी कर सकते हैं। और अब मैश करने के बाद ना इसमें डालेंगे थोड़े बहुत मसाले, जैसे हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हम प्याज डालेंगे, तो एक बारीक कटा हुआ हम इसमें प्याज डालेंगे और एक छोटा सा टमाटर भी बारीक कटा हुआ डालेंगे। और फिर इसमें डालेंगे हरी मिर्च बारीक कटी हुई, जीरे का पाउडर डालेंगे थोड़ा सा और फिर थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर भी डालेंगे। तो जो मसाले आप नहीं खाते वो स्किप कर लीजिएगा। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो बच्चों के हिसाब से इसमें मसाले ऐड कीजिएगा। चिली फ्लेक्स मैंने डाल दिया है और अदरक के छोटे छोटे टुकड़े भी मैंने इसमें डाले हैं। अब इन सब चीज़ों को मिला लेंगे। बस इतना ही समय हमें लगेगा इसे बनाने में और उतना ही समय हम सूजी को फुलाने रखे हैं। तो मुश्किल से मुश्किल आपको दो या तीन मिनट लगेंगे। अगर सारा सामान आपका पहले से रेडी है तो बहुत कम समय लगता है। तो बस अब इसको मिलाना है हमें और अभी इसमें हमें नमक ऐड नहीं किया है फ्रेंड्स, तो नमक सबसे लास्ट में ऐड करेंगे। अब डालेंगे इसमें हम धनिया पत्ती और बिल्कुल इसे फिर हम मिला लेंगे। और अब हम जो सूजी का हमने अभी रेडी करके रखा था ना वो इसमें डाल देंगे। तो देखिए ज़्यादा समय बिल्कुल भी नहीं लगा है और आपको दिख भी रहा होगा अभी ज़्यादा मतलब फूल चुका है, इतना नहीं फूला है, लेकिन हमारा नाश्ता तब भी बहुत अच्छा बनेगा। फ्रेंड्स, हमने इसमें ना इनो डाला है, ना ही हमने दही डाली है और ना ही हम यहाँ सोडा डालेंगे। बिना इनो, बिना सोडा, बिना दही के ये नाश्ता हम बनाएंगे और ये नाश्ता बहुत ईजिली से बन भी जाता है और आप इसे आसानी से बना भी सकते हैं, क्योंकि ना आपको इनो डालना पड़ेगा, ना ही दही लानी पड़ेगी और ना ही आपको यहाँ सोडा डालना पड़ेगा। तो बस अब क्या करना है, इन सब चीज़ों को अच्छे से हमें मिला लेना है।
और मिलाने के बाद फिर हम इसमें नमक ऐड करेंगे। इसलिए सब चीज़ों को डालने के बाद लास्ट में नमक डालिएगा। इससे ये पता लग जाएगा कि आपको कितनी नमक की इसमें ज़रूरत है। तो देखिए अब हमने नमक डाल दी है अपने टेस्ट के अनुसार। और अब एक बार इसे अच्छे से मिला लेंगे। और अभी ये काफ़ी गाढ़ा लग रहा था मुझे, तो थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे इसमें ताकि हमें बनाते समय कोई भी दिक्कत ना आए। तो देखिए अब इसको एक बार चम्मच से अच्छे से फेंट लेंगे फ्रेंड्स, ताकि ये समूथली सा हो जाए। तो अगर आपकी मोटी सूजी भी है ना, तो ऐसे करने से वो सूजी बिल्कुल पतली हो जाएगी। तो बस अब थोड़ा सा नींबू का रस निचोड़ेंगे, थोड़ा सा खट्टा सा टेस्ट आ जाए। और अब इसको अच्छे से एक बार और हम मिला लेंगे। बीज वगैरह नहीं आने चाहिए, बीज को निकाल लीजिएगा अगर डल भी जाए तो। तो चलिए अब देखिए बिल्कुल यहाँ पर हमने फिट करी से ना रेडी कर लिया फ्रेंड्स। देखिए इस तरह से ही होना चाहिए। तो बस अब करना है क्या, जाना है गैस की तरफ, पैन रख देना है और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है। और आधा चम्मच सिर्फ हम तेल लेंगे फ्रेंड्स, देखिए आप दिख भी रहा होगा, और उसे फैला लेंगे। और अब थोड़ा सा कड़ी पत्ता डालेंगे। कड़ी पत्ते का फ्लेवर या टेस्ट आपको अच्छा लगता है तो ही डालिएगा, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। और फिर ना कड़ी पत्ता के बाद डालेंगे इसमें थोड़ा सा, आप इस यहाँ पर राई दाना या फिर आप यहाँ पर सरसों दाना भी डाल सकते हैं, और सफ़ेद तिल डाल देंगे। और थोड़ा सा इस अब हम इसमें जो अपना सूजी का था ना बैटर, उसको डालेंगे। तो देखिए चम्मच की सतह से आपको लेना है और जितना बड़ा आपको, जितना मोटा आपको चाहिए उस हिसाब से आप यहाँ डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ छोटे-छोटे कर कर फ़िलहाल दो डाल रही हूँ। उसके बाद धीरे-धीरे कर कर इसे हम रेडी करेंगे। तो आपके पैन में जितना भी आता है आप उस हिसाब से डालिएगा। आप एक ही बार में खूब बड़ा भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। अब एक एक करके इसमें हम डालेंगे। तो पतला मोटा आपकी चॉइस, बस ऐसे करके ऐसे गोल गोल सा कर लेना है। तो अगर आपके पास इडली का साँचा नहीं है, अप्पे का साँचा नहीं है, तो आप इस तरह से बना सकते हैं फ्रेंड। बहुत ही इजी सा तरीका है ये बनाने का। बस अब क्या करना है, इसे हमें ना थोड़ा सा मतलब तेल घेर लेना है, इसके ऊपर हल्का सा घेरेंगे, ज़्यादा नहीं घेरना है, एक बूंद। और फिर इसको ढक देना है और थोड़े समय के लिए बिल्कुल लो फ्लेम में इसे हमें छोड़ देना है। और देखिए अब क्या करना है, ऊपर का जो तेल था बिल्कुल सूख चुका है और थोड़ा सा ऊपर से हम इसके ऊपर थोड़ा सा सफ़ेद तिल घेर देंगे। ये आपकी चॉइस है, नहीं गिरना चाहते तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी नीचे से पहले बहुत सारे तिल गिरे हुए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। मुझे अच्छा लगता है खाने में, इसलिए मैं इस्तेमाल करती हूँ। बाकी आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। तो देखिए अब धीरे धीरे से पलटे की सहायता से या चम्मच की सहायता से इसे हम पलट लेंगे। और अब दूसरी तरफ भी ये सिक जाए और फिर पलट लेंगे। तो आपको उलट पुलट कर करना इसका थोड़ा सा सुनहरा सा कलर आ जाए, इस तब तक आप इसे करते रहिएगा। ये देखिए, और फिर एक तरफ सिक जाएगा और फिर हम पलटेंगे।
तो अब हम फिर इसको पलटेंगे फ्रेंड्स। तो मैं आपको दिखाती हूँ इसको दूसरी तरफ पलट के। ये देखिए कितना अच्छा से कलर आ चुका है और हमारा नाश्ता बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो बस अब इसे निकाल लेंगे और ऐसे ऐसे कर कर आप पूरा नाश्ता रेडी कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये एक कप सूजी में, वही बहुत कम सूजी थी, उसमें बहुत सारा नाश्ता बन जाता है। तो जब आपको कुछ ऑयली खाने का मन ना करे ना, तो बस एक ही चम्मच तेल में बना हुआ नाश्ता आप खा सकते हैं, जो खाने में बहुत टेस्टी होता है और बच्चों को भी आप इसे दे सकते हैं क्योंकि एक हेल्थी नाश्ता है। और देखिए दूसरा बैच भी मैंने तैयार कर लिया है फ्रेंड्स। तो एक एक करके सभी को तैयार कर लेंगे और इसे आप बच्चों का टिफ़िन में आराम से दे सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ एक लाइक हमें ज़रूर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और देखिए इसे केचप के साथ या चटनी के साथ आप सर्व कर सकते हैं। तो इवनिंग ब्रेकफास्ट या फिर आप मॉर्निंग ब्रेकफास्ट या बच्चों के टिफ़िन के लिए किसी में भी इसमें आप बनाकर दे सकते हैं। तो चलिए मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में।